Um.
Hello dear students, कैसे हैं आप? I hope you are doing well and enjoying your studies, isn't it? My name is ANJO and you are welcome to my channel. चलिए शुरू करते हैं। इस video lecture में हम लोग जानेंगे कि साइक्लोप्रोपाइल मिथाइल केटाइन, जिसे हम सीपीएम केटाइन भी कहते हैं, क्या होता है। साइक्लोप्रोपेन के अगर एडजेसेंट वाले कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज हो तो ऐसे carbocation को हम साइक्लोप्रोपाइल मेथाइल केटाइन या फिर सीपीएम केटाइन भी कह सकते हैं। इस carbocation की स्ट्रक्चर को समझने से पहले साइक्लोप्रोपेन के बॉन्डिंग पैटर्न को समझना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं साइक्लोप्रोपेन के बॉन्डिंग पैटर्न की। साइक्लोप्रोपेन एक थ्री मेंबर साइक्लिक रिंग होती है जो कि एक हाइड्रोकार्बन होता है और इसकी रिंग में तीन कार्बन प्रेजेंट होते हैं। अगर इस एंगल की बात करें तो इसके बीच का जो एंगल होता है ये 60 डिग्री का होता है और इस एंगल को हम इंटरन्यूक्लियर एंगल कहते हैं। अभी 60 डिग्री का एंगल कैसे हुआ? इस इंटरन्यूक्लियर एंगल को हम इस फार्मूले के थ्रू कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पर n की value total number of carbon है जो इसकी रिंग में प्रेजेंट होते हैं। जैसे साइक्लोप्रोपेन में टोटल थ्री कार्बन रिंग में प्रेजेंट होते हैं। इस फार्मूले में n की वैल्यू जब थ्री रखेंगे तो इस इंटर न्यूक्लियर एंगल की वैल्यू 60 डिग्री आएगी। अब बात करते हैं इसके बॉन्डिंग पैटर्न की। साइक्लोप्रोपेन में तीन कार्बन जो ये रिंग में होते हैं इनका हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है। इस कारण से इसके कार्बन पर दो sp2 orbitals present होते हैं। इसी तरह ऐसा तीनों कार्बन पर होता है। अब मान लीजिए इस कार्बन के न्यूक्लियस में से गुजरती हुई एक लाइन को ड्रॉ करें और वो लाइन तीनों कार्बन से हम इस तरह से ड्रॉ करें, वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर जाए, तो ये जो एंगल होगा ये इसका इंटर ऑर्बिटल एंगल कहलाएगा और ये एंगल जो होगा वो 109 डिग्री 28 मिनट का होगा। इसको कुछ हम इस तरह से भी समझ सकते हैं कि जो साइक्लोप्रोपेन रिंग है उसमें ये जो इंटर ऑर्बिटल एंगल है वो 109 डिग्री का होना चाहिए था और इसमें एक्चुअल में जो बॉन्ड एंगल है जिसे हम इंटरन्यूक्लियर एंगल कह रहे हैं ये 60 डिग्री का है। यानी इन दोनों को अगर माइनस करें तो एक्चुअल में इस मॉलिक्यूल में 49 डिग्री का स्ट्रेन होता है जिसे हम रिंग स्ट्रेन कहते हैं। यानी इसमें रिंग स्ट्रेन 49 डिग्री के अप्रोक्सीमेट होता है। अब साइक्लोप्रोपेन में इस 49 डिग्री रिंग स्ट्रेन जिसे हम एंगल स्ट्रेन भी कह सकते हैं, इसके साथ साथ एक और स्ट्रेन डेवलप हो जाता है। उस स्ट्रेन को हम टोर्शनल स्ट्रेन कहते हैं। टोर्शनल स्ट्रेन को हमने स्टीरियोकेमिस्ट्री के वीडियो के दौरान न्यूमैन प्रोजेक्शन में डिटेल में एक्सप्लेन किया था। अगर हम साइक्लोप्रोपेन के न्यूमैन प्रोजेक्शन की बात करें तो इसका न्यूमैन प्रोजेक्शन कुछ इस तरह से दिखाई देता है, जिसमें से ये जो दोनों हाइड्रोजन है ये एग्जैक्टली एक के पीछे एक होते हैं, यानी इनके बीच का जो एंगल यानी डायहेड्रल एंगल जो होता है वो जीरो होता है, और जीरो होने के कारण इस दोनों हाइड्रोजन को हम इक्लिप्स हाइड्रोजन कह सकते हैं। और इन इक्लिप्स हाइड्रोजन के कारण जो रिपल्शन डेवलप होता है उसे हम टोर्शनल स्ट्रेन कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ साइक्लोप्रोपेन में दो तरह के स्ट्रेन होते हैं, एक एंगल स्ट्रेन होता है जिसे हम रिंग स्ट्रेन भी कह सकते हैं, दूसरा टोर्शनल स्ट्रेन होता है जो इन इक्लिप्स हाइड्रोजन के कारण डेवलप होता है। इस कारण से साइक्लोप्रोपेन के इन ऑर्बिटल्स में पुअर ओवरलैपिंग हो जाती है। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हमने दो तरह की ओवरलैपिंग देखी थी, एक हेड ऑन ओवरलैपिंग होती है जिसमें सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है, और एक साइड वाइज ओवरलैपिंग होती है जिसमें पाई बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये बना, क्या ये जो ओवरलैपिंग है जिसे हम पुअर ओवरलैपिंग बोल रहे हैं, क्या ये सिग्मा बॉन्ड की तरह हेड ऑन ओवरलैपिंग है या फिर पाई बॉन्ड की तरह साइड वाइज ओवरलैपिंग है? तो इसका आंसर ये है, ना तो ये हेड ऑन ओवरलैपिंग है और ना ही ये साइड वाइज ओवरलैपिंग है, इसलिए इसके बीच का जो बॉन्ड है ना तो वो सिग्मा बॉन्ड है और ना ही पाई बॉन्ड है, इन दोनों के बीच का बॉन्ड है। अब इन दोनों स्ट्रेन से बचने के लिए मॉलिक्यूल क्या करता है, इन ऑर्बिटल्स को बेंड करना शुरू कर देता है और इस तरह से इनकी बॉन्डिंग को हम बनाना बॉन्डिंग भी कहते हैं। अब इस साइक्लोप्रोपेन मॉलिक्यूल में एंगल स्ट्रेन, टोर्शनल स्ट्रेन और बनाना बॉन्डिंग के कारण क्या इंपैक्ट डेवलप होता है उसको हम डिस्कस करते हैं। किसी भी नॉर्मल मॉलिक्यूल में सिग्मा बॉन्ड के बनने के दौरान जो sp3 ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग होती है वो उनमें डायरेक्टली पॉइंट की होती है। चूंकि साइक्लोप्रोपेन में बनाना बॉन्डिंग होती है इसलिए इसमें जो सिग्मा बॉन्ड की ओवरलैपिंग होती है वो एक दूसरे को डायरेक्टली पॉइंट की हुई नहीं होती। इस कारण से इनके बीच की जो ओवरलैपिंग होती है वो लेस इफेक्टिव होती है या पुअर ओवरलैपिंग होती है, और इसके कारण से ही साइक्लोप्रोपेन का जो कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन होता है वो normal carbon single bond carbon से वीकर बन जाता है। नंबर सेकंड, साइक्लोप्रोपेन में एंगल स्ट्रेन और सिक्स सेट ऑफ हाइड्रोजन के इक्लिप्स होने के कारण, टोर्शनल स्ट्रेन के कारण इसकी जो स्ट्रेन एनर्जी होती है वो 27.7 किलो कैलोरी पर मोल होती है। नंबर थर्ड, साइक्लोप्रोपेन में बनाना बॉन्डिंग के कारण उसकी बॉन्ड लेंथ और बॉन्ड एंगल में इंटरेस्टिंग इंपैक्ट डेवलप हो जाता है। अगर साइक्लोप्रोपेन को प्रोपेन के साथ कंपेयर किया जाए तो साइक्लोप्रोपेन में carbon single carbon bond length 151 picometre होता है, जबकि प्रोपेन में यही बॉन्ड लेंथ 154 पिकोमीटर होती है। इसका मतलब ये है कि साइक्लोप्रोपेन का जो बॉन्ड लेंथ होती है वो डिक्रीज हो जाती है। इसी तरह से अगर हम कार्बन हाइड्रोजन के बीच में एंगल की बात करें तो साइक्लोप्रोपेन के केस में ये 115 डिग्री होता है, जबकि यही एंगल प्रोपेन के केस में 106 डिग्री हो जाता है। यानी कि साइक्लोप्रोपेन में कार्बन कार्बन के बीच की जो बॉन्ड लेंथ होती है वो छोटी हो रही है और कार्बन और हाइड्रोजन के बीच का जो बॉन्ड एंगल है वो इंक्रीज हो जाता है।
इसी तरह से इसमें एंगल स्ट्रेन के कारण साइक्लोप्रोपेन का जो कार्बन कार्बन के बीच का एंगल होता है वो 60 डिग्री होता है, जबकि प्रोपेन में यही एंगल 109 डिग्री 28 मिनट होता है। अब इन सब का इंपैक्ट क्या डेवलप होता है? अब इससे मॉलिक्यूल में ये होता है कि जैसे ही उसका कार्बन कार्बन के बीच का बॉन्ड एंगल डिक्रीज होता है उसमें परसेंटेज पी करेक्टर जो है इंक्रीज हो जाते हैं, या हम ऐसा कह लें कि इसमें परसेंटेज एस करेक्टर डिक्रीज हो जाते हैं। और इसी तरह से जब ये कार्बन हाइड्रोजन के बीच का एंगल जो है वो इंक्रीज होता है इसमें परसेंटेज पी करेक्टर डिक्रीज हो जाते हैं, जबकि परसेंटेज एस करेक्टर इसमें इंक्रीज हो जाते हैं। अब इसके कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में परसेंटेज एस करेक्टर इंक्रीज हो रहे हैं, इसके लिए हम इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करते हैं। एसिडिक स्ट्रेंथ में अगर हम रिकॉल करें तो एसिड की स्ट्रेंथ निकालने के लिए मॉलिक्यूल में से प्रोबेबल एच को रिमूव कर दिया जाता है और उससे उसके कॉरस्पॉन्डिंग कंजुगेट बेस की फॉर्मेशन कर ली जाती है, और जिसका कंजुगेट बेस जितना ज्यादा स्टेबल होता है उस मॉलिक्यूल की एसिडिटी यानी एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, और जिसकी एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होती है उसकी के ए वैल्यू ज्यादा होती है, जबकि पी की वैल्यू कम होती है। अगर इन दोनों में अगर हम स्टेबिलिटी की बात करें तो इसका कंजुगेट बेस ज्यादा स्टेबल होता है। अब ज्यादा स्टेबल क्यों होता है? क्योंकि यहाँ के कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन होता है वो sp होता है, जबकि इसका sp3 होता है। तो sp में परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा होने के कारण उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है और वो इस नेगेटिव चार्ज को इजीली होल्ड कर पाता है। इसीलिए इन दोनों कंजुगेट बेस में अगर स्टेबिलिटी की बात की जाए तो इसका कंजुगेट बेस की स्टेबिलिटी ज्यादा आती है, और जिस कंजुगेट बेस की स्टेबिलिटी ज्यादा होगी उस कंपाउंड की एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। इसीलिए एल्काइन जो होता है वो इथेन से ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। अगर यही कॉन्सेप्ट हम साइक्लोप्रोपेन और प्रोपेन के बीच में लगाएं तो चूंकि साइक्लोप्रोपेन में कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड के बीच में परसेंटेज एस करेक्टर बहुत ज्यादा होते हैं, जबकि प्रोपेन में कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड में ये percentage S character as compare to cyclopropane कम होते हैं। और इसी कारण से अगर हम यहां से H रिमूव करके इनका कॉन्जुगेट बेस बनाए तो इसमें परसेंटेज एस कैरेक्टर ज्यादा होने के कारण साइक्लोप्रोपेन का कॉन्जुगेट बेस प्रोपेन के कॉन्जुगेट बेस से ज्यादा स्टेबल होगा। और इसीलिए इन दोनों में अगर हम एसिडिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करें तो साइक्लोप्रोपेन की जो एसिडिटी या एसिडिक स्ट्रेंथ होगी वो प्रोपेन से ज्यादा होगी, जिसको हम इसके पीके वैल्यू से भी कंफर्म कर सकते हैं। अगर कोई स्ट्रॉन्ग एसिड है तो हमेशा उसकी पीके वैल्यू कम होगी। चूंकि साइक्लोप्रोपेन प्रोपेन के कंपैरिजन में स्ट्रॉन्ग एसिड है इसलिए इसकी पीके वैल्यू प्रोपेन से कम होती है, जो इस बात का प्रूफ है कि साइक्लोप्रोपेन के इस एच की नेचर प्रोपेन के इस एच से ज्यादा एसिडिक नेचर होती है।
नंबर फोर, साइक्लोप्रोपेन का जो बॉन्ड होता है वो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन की तरह बिहेव करता है। अगर हम कोल्सन थ्योरी को कंसिडर करें, यहाँ पर एक चीज नोट करने वाली ये है कि ये थ्योरी या इसकी कैलकुलेशन आईआईटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बियॉन्ड our scope है। अगर हम कोल्सन थ्योरी को देखें तो इसमें ये जो थीटा है ये बॉन्ड एंगल है, जैसे साइक्लोप्रोपेन में कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड एंगल 115 डिग्री है या फिर कार्बन कार्बन के बीच का बॉन्ड एंगल 60 डिग्री है, और यहाँ पे लैम्डा स्क्वायर जो होता है ये हाइब्रिडाइजेशन इंडेक्स होता है। इसके बेस पर अगर कैलकुलेशन के डेटा को देखें तो साइक्लोप्रोपेन में जो CH bond होता है इस बॉन्ड का हाइब्रिडाइजेशन sp2.46 होता है और इसी तरह कार्बन कार्बन बॉन्ड का हाइब्रिडाइजेशन sp3.74 होता है, जो क्लियरली इस बात का इंडिकेशन है कि साइक्लोप्रोपेन में जो कार्बन कार्बन का बॉन्ड होता है उसमें परसेंटेज पी करेक्टर बहुत ज्यादा हो जाते हैं और परसेंटेज पी करेक्टर ज्यादा होने के कारण अगर साइक्लोप्रोपेन के एडजेसेंट कैसा भी चार्ज है तो ऐसी कंडीशन में साइक्लोप्रोपेन उसमें ओलिफिन की तरह बिहेव करती हैं। चूंकि इसमें डबल बॉन्ड करेक्टर इंक्रीज हो जाते हैं तो ऐसी रिएक्शंस जो एल्कीन के थ्रू होती हैं वो आसानी से इसमें पॉसिबल हो जाती हैं। जैसे इसके साथ अगर Br2 की Reaction करवाई जाए तो इससे इस टाइप का कंपाउंड बनता है, HBr में ये कंपाउंड बनेगा और हाइड्रोजन निकल में ये कंपाउंड बनता है। बट ऐसा नहीं है कि इसमें सभी एल्कीन के रिएजेंट को यूज कर लिया जाए, इसमें ऐसी बहुत सारी Reaction है जो एल्कीन के थ्रू पॉसिबल होती हैं बट साइक्लोप्रोपेन के थ्रू पॉसिबल नहीं होती। जैसे मान लो इसकी Reaction KMnO4 के साथ करवाई जाए तो इसके साथ कोई भी Reaction पॉसिबल नहीं हो सकती। इन सभी Reaction में अगर बनने वाले प्रोडक्ट को देखें तो हम इजीली ये आइडिया लगा सकते हैं ये स्ट्रेन रिंग है और इसमें ये जो बॉन्ड है कुछ इस तरह से ब्रेक होगा। जैसे अगर फर्स्ट Reaction को कंसिडर करें तो ये मॉलिक्यूल कुछ इस तरह से ब्रेक होगा, इन दोनों कार्बन पर एक एक Br लग जाएगा जिससे इस कंपाउंड की फॉर्मेशन होगी। और सेकेंड Reaction में यहाँ पे H और यहाँ पे Br लग जाएगा तो इस कंपाउंड की फॉर्मेशन होगी। और हाइड्रोजनेशन Reaction में इन दोनों कार्बन पर एक एक H लग जाएगा जिससे प्रोपेन की फॉर्मेशन हो जाएगी। अगर इस carbocation की स्टेबिलिटी की बात की जाए तो इसकी स्टेबिलिटी एक्सेप्शनली ज्यादा आती है। इसका मेन रीजन क्या रहता है? इसका मेन रीजन ये रहता है कि इस carbocation के इस कार्बन पर एक वेकेंट पी ऑर्बिटल होता है। ये पी ऑर्बिटल इस साइक्लोप्रोपेन के इस C2 C3 carbon के बॉन्ड के साथ पैरेलल रहता है। या हम ऐसा भी कह सकते हैं कि इस रिंग के जो बनाना बॉन्ड का सिग्मा बॉन्ड होता है ये अपने इलेक्ट्रॉन carbocation के इस पी ऑर्बिटल में डोनेट करता है, जिससे इसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की जो डेफिशिएंसी थी वो दूर हो जाती है और इसी कारण से इसे हम sigma pi resonance भी कहते हैं। चूंकि इस carbocation की इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी दूर हो जाती है इसलिए इसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। और ये पूरा सिस्टम इस तरह से बिहेव करता है जैसे साइक्लोप्रोपेन रिंग किसी ओलिफिनिक डबल बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में हो।
अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बना कि इस सिग्मा पी रेजोनेंस को हम dancing resonance क्यों कहते हैं। अगर इस carbocation में रीअरेंजमेंट की बात की जाए तो यहाँ से ये कार्बन कार्बन के बीच का जो बॉन्ड होता है वो इधर शिफ्ट हो जाता है और इसके इधर शिफ्ट होने के कारण अब इन दोनों कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन हो जाती है और ये पॉजिटिव चार्ज माइग्रेट करके इस कार्बन पर चला जाता है। चूंकि अभी हमने इसके रीअरेंजमेंट में केवल इस बॉन्ड को यूज किया है, साइमल्टेनियसली इसका ये बॉन्ड भी यूज हो सकता है, तो इसकी दो तरह की रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकती है। अगर इसका रेजोनेंस हाइब्रिड बनाए तो वो कुछ इस तरह से होता है, यानी कि इसमें ये जो पॉजिटिव चार्ज होता है ये दोनों जगह पर डीलोकलाइज हो जाता है, या इस पॉजिटिव चार्ज की मूवमेंट के कारण ही इसे हम dancing resonance भी कह सकते हैं। वीडियो के इस पार्ट तक हमने ये जाना कि cyclopropylmethyl carbocation होता क्या है, इसे सिग्मा पी रेजोनेंस क्यों कहते हैं या फिर इसे dancing resonance क्यों कहते हैं। साथ में हमने ये भी जाना कि ये एक्सेप्शनली स्टेबल होता है, ये कितना स्टेबल होता है और इसकी स्टेबिलिटी को हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, अब इसको हम कंसिडर करते हैं। पिछले video lecture में जब हमने carbocation की स्टेबिलिटी को discus किया था, वहां पे हमने इन दोनों को आपस में कंपेयर किया था। इन दोनों में हमने वहां देखा था कि इसकी स्टेबिलिटी इससे ज्यादा आती है। अगर हम इसको सीपीएम carbocation के साथ कंपेयर करें तो इन तीनों में सबसे ज्यादा सीपीएम carbocation स्टेबल होता है। अब अगर मान लो इसको बेंजाइल carbocation के साथ कंपेयर किया जाए तो अगर एक बेंजीन वाला हमारे पास carbocation है जिसे हम बेंजाइल carbocation कहते हैं, तो उसमें एक साइक्लोप्रोपाइल वाला सीपीएम carbocation की स्टेबिलिटी ज्यादा आ जाती है। अगर मान लो दो बेंजीन रिंग हो तो दो साइक्लोप्रोपाइल रिंग वाला ज्यादा स्टेबल होगा। अगर तीन बेंजीन वाले के साथ कंपेयर करें तो तीन साइक्लोप्रोपाइल वाला carbocation ज्यादा स्टेबल होगा। अब अगर मान लो ट्राईसाइक्लोप्रोपाइल केटायन को ट्रोपाइलियम केटायन के साथ या ट्रोपाइलियम के साथ कंपेयर किया जाए तो इन दोनों में किसकी स्टेबिलिटी ज्यादा आएगी? इस carbocation को हमने प्रीवियस video lecture में देखा है कि इस carbocation से सात रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती है और साथ में ये क्वासी एरोमेटिक होता है। यानी क्वासी एरोमेटिक का मतलब ये होता है इस कंपाउंड की हर आरएस जो होगी वो एरोमेटिक होगी और हक्कल रूल के अकॉर्डिंग इसमें टोटल सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन का कंजुगेशन होता है, इसलिए एरोमेटिक है। चूंकि इसका ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये एरोमेटिसिटी में इन्वॉल्व होता है और इसकी सभी आरएस एरोमेटिक होने के कारण ये क्वासी एरोमेटिक होता है। अगर इन दोनों को आपस में कंपेयर करा जाए तो इस ट्राईसाइक्लोप्रोपाइल केटाइन की जो स्टेबिलिटी होगी वो ट्रोपाइलियम से भी ज्यादा आती है। और इसी कारण से अगर cyclopropylmethyl cation का रिंग एक्सपेंशन या हाइड्रेट शिफ्ट की बात करें तो ये कभी भी ना तो रिंग एक्सपेंशन शो करता है और ना ही इस तरह की हाइड्रेट शिफ्ट शो करता है। अब मान लो हमारे पास कुछ इस तरह का carbocation है, तो क्या ये भी हमारे पास सीपीएम केटाइन है? क्या इसमें भी रिंग एक्सपेंशन या फिर हाइड्रेट शिफ्ट नहीं होनी चाहिए? तो इसका आंसर ये आएगा, ये हमारे पास सीपीएम केटाइन नहीं है, क्योंकि यहाँ पर थ्री मेंबर रिंग तो प्रेजेंट है बट इन दोनों कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड प्रेजेंट होने के कारण अब इसकी इंटायरली नेचर ही डिफरेंट हो गई है। और इस तरह के carbocation में हाइड्रेट शिफ्ट होने के बाद इस तरह का carbocation बन जाता है। अब इस टाइप के कंपाउंड या इस टाइप के carbocation की सबसे बड़ी स्पेशलिटी ये होती है कि इसकी रिंग में टोटल टू पाई इलेक्ट्रॉन का कंजुगेशन होता है और टू पाई इलेक्ट्रॉन के कंजुगेशन के कारण इसमें four n plus two pi rule follow होता है और हक्कल रूल के अकॉर्डिंग ऐसे कंपाउंड एरोमेटिक होते हैं। और जब हमने हक्कल रूल डिस्कस किया था तो वहां हमने एक स्पेशल टाइप के कंपाउंड को डिस्कस किया था कि अगर एरोमेटिक कंपाउंड की सभी आरएस एरोमेटिक हो, यानी कि उसका कोई भी चार्ज एरोमेटिसिटी में इन्वॉल्व हो, तो ऐसे एरोमेटिक कंपाउंड को हम क्वासी एरोमेटिक कंपाउंड कह सकते हैं। यानी ये जो कंपाउंड बनेगा इसमें टोटल आरएस तीन बनेगी और सभी आरएस एरोमेटिक होंगी, यानी इसका पॉजिटिव चार्ज एरोमेटिसिटी में इन्वॉल्व होगा। ऐसी कंडीशन में अभी क्वासी एरोमेटिक बन जाएगा। इसका मतलब इस टाइप के carbocation में हमेशा हमको वन कोमा टू हाइड्रेट शिफ्ट को करना है। इसी तरह से अगर इस carbocation को कंसिडर करें, इसमें इतना हिस्सा जो है वो Cyclopropylmethyl carbocation जैसा लगता है, तो क्या इसमें भी रिंग एक्सपेंशन नहीं हो सकता? अब यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसमें दोनों रिंग जो है एक कार्बन को शेयरिंग किए हुए हैं, यानी कि हमारे पास पायरो कंपाउंड है और Cyclopropylmethyl carbocation में सिग्मा पी रेजोनेंस के लिए उनके पी ऑर्बिटल का पैरेलल होना जरूरी है। क्योंकि इस पायरो कार्बन के कारण अब इनके पी ऑर्बिटल पैरेलल नहीं रहते, यानी कि अब ये सिग्मा पी रेजोनेंस की कैटेगरी का नहीं होगा और ये इजीली एक्सपांड होकर अपनी स्टेबिलिटी को इंक्रीज कर लेगा। अब बात करते हैं इसकी स्टेबिलिटी के एविडेंस की। अगर मान लीजिए हमारे पास ये दो कंपाउंड है जिसकी S N one reaction acidic acid में करवाई जा रही है, चूंकि एस एन वन Reaction को हम डिटेल में पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो यहाँ पे हम मेंशन करना चाहेंगे कि इसमें जो ओटीएस होता है ये एलजी की तरह काम करता है और एस एन वन Reaction में carbocation की फॉर्मेशन होती है जो कि इसका आरडीएस स्टेप होता है, यानी यहाँ से ओटीएस लीव कर जाता है और इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज की फॉर्मेशन से carbocation की फॉर्मेशन होती है। जो कि carbocation आरडीएस स्टेप में बनता है, तो इन दोनों carbocation में से जो भी ज्यादा स्टेबल होगा वो Reaction फास्ट होती है। क्योंकि इन दोनों में से Cyclopropylmethyl cation ज्यादा स्टेबल होता है, इसलिए इसमें से इसकी S N one reaction fast होती है, जिसको हम इसके रेट कांस्टेंट से इजीली कोरिलेट कर सकते हैं। इसी तरह से इसकी स्टेबिलिटी को हम डेमनेज ऑफ Reaction के थ्रू भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। एलिमिनेशन Reaction के दौरान हमने पिनेकोल पिनेकोलोन रीअरेंजमेंट में डेमनेज ऑफ Reaction को डिस्कस किया था। ये एलिफेटिक अमीन की Reaction होती है। जब किसी एलिफेटिक अमीन को डाइएजोटाइज किया जाता है और जीरो से फाइव डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रखा जाता है तो इसमें एस एन वन Reaction होती है और इसमें जो डाइएजो कंपाउंड बनता है वो अनस्टेबल होता है। डाइएजो कंपाउंड अनस्टेबल इसलिए होता है क्योंकि इसमें एन एच टू ग्रुप इसमें एस पी थ्री कार्बन से जुड़ा रहता है, जिसको हमने डाइएजोटाइज Reaction में इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन के दौरान डिटेल में डिस्कस किया था। अब इसमें होगा क्या, चूंकि एस एन वन Reaction होगी और अल्कोहल की फॉर्मेशन होगी, तो इसमें दो तरह के प्रोडक्ट बन सकते हैं। इन दोनों प्रोडक्ट में से ये प्रोडक्ट ज्यादा मात्रा में बनने का रीजन यही है कि इसमें ये वाला जो carbocation है वो इससे ज्यादा स्टेबल होगा।
बिल्कुल इसका रिवर्स अगर साइक्लोब्यूटाइल अमीन के साथ डाई एजोटाइजेशन किया जाए तो ऐसी कंडीशन में दो कंपाउंड की फॉर्मेशन होती है। और अगेन इसमें इस कंपाउंड के ज्यादा बनने का रीजन ये होता है कि इसमें इनिशियली जो carbocation बनता है वो रिंग कॉन्ट्रेक्शन के थ्रू सीपीएम कैटायन में कन्वर्ट हो जाता है। चूंकि इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा है, इस पर फाइनल अटैक के थ्रू एस एन वन Mechanism के कारण ये फाइनल प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है जो कि इस Reaction का मेजर प्रोडक्ट बनता है। तो गाइज आई होप इस video lecture के थ्रू आपने बहुत अच्छे से समझा होगा कि साइक्लोप्रोपेन में बॉन्डिंग पैटर्न क्या होता है और उस बॉन्डिंग पैटर्न का सीपीएम कैटायन पर क्या इंपैक्ट आता है और किस कारण से सीपीएम कैटायन की एक्सेप्शनली स्टेबिलिटी होती है।